दोस्तों, India vs Afghanistan के टी ट्वेंटी सीरीज की शुरुआत ग्यारह जनवरी से होने जा रही है। बता दूं पूरी स्क्वाड का और प्लेइंग इलेवन जो है उसका यहां पर ऐलान कर दिया गया है। Rohit Sharma और जो virat kohli है वो चौदह महीनों के बाद में वापसी कर रहे हैं टी ट्वेंटी मैच के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको शेड्यूल, टाइमिंग, डेट और जो स्क्वाड है उसके बारे में बता देता हूं। सबसे पहला जो मैच है वो ग्यारह जनवरी को पंजाब के मोहाली में खेला जाएगा, जिसकी शुरुआत शाम को सात बजे से होने जा रही है। इंडिया और अफगानिस्तान का ये पहला टी ट्वेंटी का मुकाबला है जिसकी शुरुआत शाम को सात बजे आप यहां पर देख पाओगे। प्लेइंग इलेवन की अगर मैं बात करूं इंडिया की तरफ से तो आप देखेंगे सबसे पहले कप्तान के तौर पर यहां पर Rohit Sharma मौजूद रहेंगे ओपनिंग करने के लिए। उनका साथ यहां पर शुभमन गिल दे सकते हैं या फिर यशस्वी जायसवाल को थोड़ा सा ऊपर लाकर यहां पर खिलाया जा सकता है। तीसरे नंबर पर यशस्वी जायसवाल रहेंगे। चौथे नंबर पर अभी virat kohli है जो कि राइट हैंडेड बैट्समैन है। इसी के बाद हमें तिलक वर्मा और रिंकू सिंह की जोड़ी दिखाई देगी। और अगर आप विकेट कीपिंग की बात करें भारत की तरफ से तो आपको जितेश शर्मा और जो संजू सैमसन है ये दोनों ही जोड़ी अलग अलग मैचों के अंदर विकेट कीपिंग करती हुई नजर आएगी। वहीं आप बात करेंगे तो हमारे पास में लेफ्ट हैंडेड और जो right arm medium bowler Shivam Dube है वो भी यहाँ पर मौजूद है। ऑलराउंडर्स के अंदर वॉशिंगटन सुंदर को भी लिया गया है। और आप देखेंगे अक्षर पटेल यहाँ पर जो है बॉलिंग करने के लिए सबसे पहला प्रेफरेंस माना गया था इनका। रवि बिश्नोई है, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, आवेश खान और मुकेश कुमार, ये सारे के सारे जो बॉलर्स हैं इनकी यहाँ पर लिस्ट तैयार हो चुकी है अफगानिस्तान के खिलाफ खेलने के लिए। और बता दूं बाकी के जो प्लेयर्स हैं वो यहाँ पर नहीं खेल पाएंगे, जैसे कि हार्दिक पांड्या और सूर्य कुमार यादव जो कि चोट की वजह से बाहर थे। इसी के साथ में ऋतुराज गायकवाड़ का नाम पहले लिया गया था कि वो भी यहाँ पर खेल सकते थे, लेकिन प्लेइंग इलेवन के यहाँ पे अनाउंस होने के बाद में पता चला कि ऋतुराज गायकवाड़ भी यहाँ पर टीम का हिस्सा नहीं है। फिलहाल संजू सैमसन ने जो है यहाँ पर फिर से अपनी वापसी कर ली है टी ट्वेंटी के मैदान में। और हमारे ऑलराउंडर रविंद्र जाडेजा का भी यहाँ पर नाम नहीं लिया गया है। और बल्लेबाज ईशान किशन और के एल राहुल जो है वो भी अभी टी ट्वेंटी का हिस्सा यहाँ पर नहीं बन पाएंगे, क्योंकि उन्हें आगे के जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप रहेगा उसके लिए यहाँ पर रखा गया है। वहीं मैं अगर अफगानिस्तान के प्लेइंग इलेवन की बात करूं तो उनका भी नाम यहां पर सामने आ चुका है। सबसे पहले आपको बैटिंग के तौर पर left handed batsman Hazratullah Zazai देखने को मिलते हैं और उनके कप्तान right handed batsman Ibrahim Zadran है। इन दोनों की जोड़ी हमें ओपनिंग के अंदर अफगानिस्तान की तरफ से देखने को मिल सकती है। वहीं यहाँ पर बात करें तो फिर से लेफ्ट और राइट हैंड का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है नजीबुल्लाह जदरान और अजमतुल्लाह उमरजाई के रूप में। अजमतुल्लाह उमरजाई जो है यहाँ पे right arm medium fast bowler भी है जो कि एक ऑलराउंडर है।
Afghanistan के पास में ऑलराउंडर्स काफ़ी है, जैसे कि गुलबदीन नैब, करीम जनात, मोहम्मद नबी, रहमत शाह, शरफुद्दीन अशरफ, ये सारे के सारे जो है यहाँ पे बॉलिंग के साथ में ही बैटिंग भी काफ़ी शानदार तरीके से कर सकते हैं। और अफगानिस्तान के विकेट कीपर्स की बात करूं तो हमें यहाँ पर इकराम अखिल, रहमानुल्लाह गुरबाज विकेट कीपर के तौर पर दिख सकते हैं। और बॉलर्स की बात की जाए तो फरीद अहमद है, फजल हक फारूकी, मोहम्मद सलीम, मुजीबुर रहमान, नवीन उल हक, नूर अहमद और राशिद खान के तौर पर अफगानिस्तान की जो टीम है यहाँ पर बनकर तैयार हो चुकी है। भारतीय टीम अफगानिस्तान के खिलाफ ग्यारह जनवरी को Punjab cricket association I S Bindra stadium के मोहाली में पहला मैच यहां पर खेला जाने वाला है। दूसरा मैच जो है वो होलकर स्टेडियम इंदौर में खेला जाएगा और तीसरा और आखिरी match M Chinnaswamy stadium Bangalore के अंदर यहां पर खेला जाएगा। सभी मैच भारतीय समय के अनुसार मैंने बता दिया शाम को सात बजे ही शुरू होंगे। टॉस का समय शाम को साढ़े छह बजे का रहेगा। और आपको बता दूं T twenty world cup दो हज़ार चौबीस से पहले टीम इंडिया का ये आखिरी टी ट्वेंटी सीरीज रहने वाला है और इसी के बाद में भारत इंग्लैंड की टेस्ट सीरीज खेले जाने वाली है जो कि मार्च से मई तक चलने वाली है और उसी के बाद में मार्च से लेके मई तक I P L खेला जाएगा। तो यहाँ पर जो है पूरी टीम बनकर तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों ये था India versus Afghanistan T twenty दो हज़ार चौबीस का Playing eleven squad. आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। cricket news और ऐसी ही cricket updates को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।